सब्सक्राइब कीजिए MyAndroid यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपका Aadhar Card खुद का है वो डाउनलोड कैसे करते हैं। ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखें, आपको जरूर हेल्प होगी। सबसे पहले Aadhar Card डाउनलोड करने के लिए एक चीज को नोट रखें कि Aadhar Card के अंदर आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर ऐड होना चाहिए। वो जब तक उसमें रजिस्टर नहीं होगा तो आप Aadhar Card यहाँ से भी डाउनलोड नहीं कर पाएंगे और किसी भी मेथड से आप नहीं कर पाएंगे। अगर दूसरे का नंबर ऐड किया हुआ है Aadhar Card में तो उसमें ओटीपी आएगा और आप जो है Aadhar Card डाउनलोड वगैरह कुछ भी नहीं कर सकते। तो Aadhar Card डाउनलोड करने के लिए सबसे पहली शर्त यही है कि आपका Aadhar Card के अंदर नंबर, मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, आप जाकर वहां से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर दीजिए जिसका नाम है डिजी लॉकर। आप जैसे इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको रजिस्टर करने के लिए साइन अप पर क्लिक करना होगा। जैसे साइन अप पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर देना होगा। जैसे मोबाइल नंबर देंगे एक ओटीपी आएगा जिसको आप डालेंगे तो उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस करना है। यहाँ पर आपका जो नाम है, यूजर नेम जो भी रखना चाहते हैं रख लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना नाम और कुछ भी आप अपना नाम रख सकते हैं यूजर नेम के तरीके, और इसको याद भी रखना पड़ेगा, कहीं भूल ना जाए। तो इस तरह से आप यूजर नेम एक सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद पासवर्ड जो है मैं आपको जिस तरह से बताता हूँ उस हिसाब से ही आप पासवर्ड डालें। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दो मरतबा पासवर्ड डालना है तो इसमें पहला अक्षर जो है वो कैपिटल होना चाहिए, दूसरा स्मॉल होना चाहिए, फिर कोई भी एक सिंबल होना चाहिए, उसके बाद नंबर होना चाहिए। मैं स्क्रीन पर आपको बताता हूँ, जैसे कि ए कैपिटल में डाला है, बी स्मॉल डाला है, फिर एट the rate डाला है, फिर वन टू थ्री फोर, यानी, यानी फिर कुछ भी आप उसमें डाल सकते हैं, आपका जो भी नंबर आपको डालना हो। मिनिमम पासवर्ड में आठ अक्षर आपके होने चाहिए। उसके बाद अगर आप पिन डालना चाहते हैं तो पिन भी सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर पिन सेट कर चुका हूँ, यह आपको लॉगिन के वक्त काम आएगा। जब ये आप रजिस्टर कर लेंगे उसके बाद आपको जो इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको Aadhar Card ऐड करने के लिए पहले बोलेगा आप Aadhar Card को ऐड कीजिए। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है Aadhar Card नंबर डालने का। आप जैसे Aadhar Card नंबर डालेंगे तो वहां पर आपको फिर ओटीपी आएगा। अगर आपका मोबाइल रजिस्टर नंबर जो है वो Aadhar Card में ऐड है तो उसी नंबर पर ओटीपी आएगा। आप जैसे ओटीपी डाल देंगे उसके बाद आपको इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। आपको मैं दिखा दूं कि मैंने दो चीजें ऐड कर ली है, जैसे कि Aadhar Card है और पैन कार्ड है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि Aadhar Card और पैन कार्ड दोनों ऐड हो चुके हैं। अब यहाँ से मैं इसको देख भी सकता हूँ और अगर मैं डाउनलोड करना चाहता हूँ तो ये तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, उस पर मैं क्लिक करूंगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ का ऑप्शन आ जाएगा, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो ये Aadhar Card आपके लिए ऑफिशियली डाउनलोड हो जाएगा, बिल्कुल ही आसान तरीके पर। आप इस पीडीएफ को आप कहीं भी सेंड भी कर सकते हैं और इसको आप, अ, प्रिंट वगैरह भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर और भी ऑप्शन मिलते हैं। आप अगर चाहें तो इस एप्लीकेशन के अंदर आपका पैन कार्ड भी ऐड कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस भी ऐड कर सकते हैं, दूसरी भी बहुत सारी चीजें हैं। तो मेरा मकसद सिर्फ आपको Aadhar Card डाउनलोड करने का था, वो मैंने दिखा दिया। अगर आपको Aadhar Card डाउनलोड करना है तो पहली शर्त यही रहेगी कि आपका मोबाइल रजिस्टर मोबाइल नंबर जो है वो उस Aadhar Card के अंदर रजिस्टर होना चाहिए। उसके बाद इस प्रोसेस से आप आसानी के साथ Aadhar Card को डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। किसी भी तरह का कोई सवाल या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और दूसरे नए वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल MyAndroid को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए।